Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक-ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने लड्डू गोपाल जी के पगड़ी कैसे बांधती हूँ। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। वैसे तो मैं ज़्यादातर अपनी वीडियो में गोपाल जी की पगड़ी बांधते हुए दिखाई देती हूँ आपको, तो मैंने सोचा क्यों ना चलो एक वीडियो डिटेल में शेयर करी जाए। तो मैंने गोपाल जी के पगड़ी बांधने के लिए कपड़ा ले लिया है और ये जो कपड़ा है ये स्पेशल पगड़ी का ही मिलता है। तो जब भी आप मार्केट जाएं तो उनसे पगड़ी का कपड़ा कह के लोगे तो आपको यही कपड़ा देंगे। और ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो ये सॉफ्ट कॉटन है एकदम। तो ये देखिए गोपाल जी के चुभेगा भी नहीं। तो ये जो कपड़ा है मैं गोपाल जी की जो ड्रेसें बनाती हूँ उसमें लाइनिंग भी इसी कपड़े से लगाती हूँ। और अब बांध ली जाए गोपाल जी की पगड़ी। तो ये जो पगड़ी का कपड़ा है ये मैंने कोई नाप के नहीं लिया, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि अपने आपके ठाकुर जी कितने बड़े हैं, उस हिसाब से आप कपड़ा लोगे। तो आप डबल कलर की पगड़ी भी गोपाल जी के बांध सकते हो। फिलहाल मेरे पास जो गोपाल जी ने ड्रेस डाली हुई है इसमें जो कलर है उस कलर का कपड़ा नहीं मिला मुझे, तो मैं इसी कपड़े से गोपाल जी की पगड़ी बांध रही हूँ। आप चाहें तो आप जो भी गोपाल जी को ड्रेस डालें अगर उसमें और भी कलर हैं तो वो आप डबल कपड़ा लेके भी गोपाल जी के पगड़ी बांध सकते हो। तो वो भी काफ़ी सुंदर पगड़ी लगती है गोपाल जी की, जो कि इस्कॉन स्टाइल हो जाती है। तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है गोपाल जी के पगड़ी बांधना, बस ऐसे ही कपड़े को रोल करते हुए तीन चार बारी ऐसे घुमा देना है और ये जो लास्ट बारी है हम ऐसे करके ऊपर कर देंगे कपड़े को एडजस्ट करते हुए। तो ये जो लास्ट का होगा हमने आगे से ऐसे ही करना है, क्योंकि इससे पगड़ी का लुक काफ़ी अच्छा आता है। और अब लगा दी जाए पिन। तो ये जो पिन है आपको बड़ी आसानी से स्टेशनरी शॉप से मिल जाएगी, पाँच दस रुपए की बॉल पिन है ये। तो अब ये मैंने पिन लगा दी है तो अब ये खुलेगी नहीं। और एक बारी और कपड़ा रोल करके और यहीं पर एडजस्ट करके मैं इसको पिन लगा दूंगी। तो पिन भी आपको ध्यान से लगानी है कि ये ना हो कि पगड़ी आप बांध रहे हैं और पिनें लगा रहे हैं गोपाल जी के और चुभ रही हो, तो इस बात का भी ध्यान रहे कि गोपाल जी के पिन चुभे ना। तो आप चाहें तो सुई धागा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सुई धागे से भी टक कर सकते हैं पगड़ी को, पर लेकिन सुई धागे से थोड़ी मुश्किल होगी, तो ये पिन ठीक रहती है पगड़ी के लिए। तो बस अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसको थोड़ा सा एडजस्ट करते हुए और मैं इस पे भी पिन लगा दूंगी। तो वैसे तो मार्केट से भी बनी बनाई काफ़ी सुंदर सुंदर पगड़ियाँ मिल जाती हैं, पर मैं अपने गोपाल जी को अपने हाथों से ही पगड़ी बांधती हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है गोपाल जी को तैयार करना, इनका श्रृंगार करना या इनको स्नान कराना। तो मैं ज़्यादातर अपने गोपाल जी को अपने हाथों से ही पगड़ी बांधती हूँ।
तो गोपाल जी को मैं रोज़ाना नहीं पगड़ी बांधती, एकादशी वाले दिन बाँध देती हूँ या फिर कोई दिन त्योहार होता है तब बांधती हूँ। वैसे तो मैं इनको, जैसे कि अब गर्मी हो रखी है काफ़ी, तो इनको मैं ड्रेस भी नहीं डालती, खाली पैंटी और बनियान डाल के और इनका चंदन से कर देती हूँ श्रृंगार। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा लुक आया गोपाल जी की पगड़ी का, एकदम राजस्थानी स्टाइल। तो एक बात और कहना चाहूँगी कि अगर आप गोपाल जी की पगड़ी पहली बार बाँध रहे हो तो आप कॉटन का कपड़ा ही लोगे, क्योंकि अगर रेशमी या सिल्क का कपड़ा लोगे तो उसको थोड़ा एडजस्ट करना मुश्किल हो जाता है। तो ये देखिए अब मैं गोपाल जी का चंदन से श्रृंगार करूँगी तो ये अच्छे से निकल भी गई है, तो ये खुलेगी नहीं क्योंकि इस पे पिनें लगी हुई हैं, तो अच्छे से ये बंधी रहेगी। और अब कर लिया जाए गोपाल जी का चंदन से श्रृंगार, जो कि काफ़ी अच्छा ये करवा लेते हैं। तो चंदन का जो श्रृंगार है वो पगड़ी बांधने के बाद ही करना है, पहले पगड़ी बांधनी है उसके बाद हमने श्रृंगार करना है, क्योंकि अगर पहले श्रृंगार कर देंगे और फिर पगड़ी बांधेंगे तो गोपाल जी का श्रृंगार ख़राब हो जाएगा। तो बस अब इनके गालों पे भी कर दिया जाए। तो आज इस वीडियो में आपको छोटे गोपाल जी नहीं दिखाई दे रहे होंगे क्योंकि वो स्नान करके तैयार होके साइड में बैठे हुए हैं, तो उनको मैंने विराजमान कर दिया है साइड में। और बस अब इनका भी श्रृंगार हो गया है गोपाल जी का। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से अपना श्रृंगार करवा लेते हैं गोपाल जी। तो श्रृंगार भी मैं गोपाल जी का जो है काफ़ी तरह से करती हूँ, तो वो भी कभी आपके साथ मैं शेयर कर दूँगी। तो ये देखिए, तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से गोपाल जी ने श्रृंगार करवा लिया और अब इनको विराजमान कर दिया जाए। और अब मैं इनको पहनाऊंगी इनका हार। तो ये हार पहना दिया जाए गोपाल जी को और इनके जो कंगन है वो भी मैं इनको पहना दूंगी। तो बस पूजा की सारी तैयारी तो मैंने कर ही ली है। और ये देखिए ये हैं गोपाल जी के कंगन। तो ये काफ़ी अच्छे से मैच हो रहे हैं ड्रेस के साथ, तो यही मैं आज इनको पहनाऊंगी। तो गोपाल जी का श्रृंगार गया हो और अब इनको पहना दी जाए इनकी पगड़ी। तो पगड़ी पे मैंने छोटी-छोटी सी अटैचमेंट लगा दी थी और मोर पंख भी लगा दिया है मैंने, जिससे कि काफ़ी अच्छे फिर हमारे गोपाल जी सुंदर लगते हैं मोर पंख से। तो बस यहीं तक थी आज की ये वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को, और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।